केंद्रिय मंत्रि मंदल के मेरे साथी अर्जुन बुंडा जी पगन सिंग कुलस्ते जी स्रिमति रेनुका सिंगी डॉक्टर भार्ति पावार जी विश्वेश्वर तूडु जी अन्यमहनुभाव और देश के अलग-अलग राज्यों से आए मेरे सभी आदिवासी भाई और बहनों आप सभी को आदी महोसव की बहुत-बहुत शुब कामना हैं आज आदी के अमरित महोसव में आदी महोसव देश की आदी विरासत की भव्य प्रस्थूति कर रहा है अभी मुझे मुझे मोका मिला देश की अदिवासी परंपठा के इस गवरोव साली जाकी को देखने का तरह तरह के रस तरह तरह के रंग इतनी खुबसरत पोशाकें इतनी गवरों मई परंपराएं भिन्द भिन्द कलाएं भिन्द भिन्द कलाकुर्तियां भाती भाती के स्वाद तरह तरह का संगीत ऐसा लग रहा है जैसे भारत की अनेकता उसकी भव्यता कंदे से कंद्धा मिलाकर एक साथ खड़ी हो गई है ये भारत के उस अनंत आकास की तरह हैं जिसने उसकी विवितताएं इंड्र धनुष के रंगों की तरह उभर करके सामने आ जाती है और इंद्र धनुष की एक और विशेस्ता भी है ये अलगरंग रख जब एक साथ मिलते हैं तो प्रकाश पुंज बन जा है जो विश्व को द्रश्टी भी देता है और दिशा भी देता है ये अनंत विवितताएं जब एक भारत स्रेश्ट भारत के सूत्र में पिरोती हैं तब भारत का भव्य स्वरूप दुनिया के सामने आता है तब भारत अपने सांस्कृतिक प्रकाश से विश्व का मारदर्शन करता है ये आदी महोत्सव विवितता में एक तां हमारे उस सामर्त को नई उच्चाई दे रहा है ये विकास और विरासत विकास और विरासत के विचार को और अधिक जीवन्त बना रहा है मैं अपने आदिवासी भाई बैनों को और आदिवासी हितों के लिए काम करने वाली संस्थाओं को इस आयोजन के लिए बढ़ाई देता हूँ साथियों 21 सदी का भारत सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चल रहा है जिस्ते पहले दूर सुदूर समझा जाता था अब सरकार दिल्ली से चल कर उसके पास जाती है जो पहले खुद को दूर सुदूर समझता था अब सरकार उसे मुख्य धारा में ला रही है बीते आठ नव वर्षों में आदिवासी समाज से जुड़े आदी महोत्सव जैसे कारकम देश के लिए एक अभियान बन गए है कितने ही कारकमों का मैं खुद भी हिस्सा बनता हूँ ऐसा इसलिए क्योंकि आदिवासी समाज का हीत मेरे लिए व्यक्तिकत रिस्तों और भावनाओं का विशे भी है जब मैं राजनितिक जीवन में नहीं था एक सामाजी कारकरता के रूप में संगठन के कारकरता के रूप में काम करता था तो मुझे अनेकों राज्यों में और उस में भी हमारे जनजातिये समू के बीच जाने का आउसर मिलता था मैंने देश के कोने कोने में आदिवासी समाजों के साथ आदिवासी परिवारों के साथ कितने ही सब्तावित्या है मैंने आपकी परंपराओं को करीब से देखा भी है उसे जिया भी है और इनसे बहुत कुछ सीखा भी है गुजरात में भी उमर गाम सेंबा जी तक गुजरात की पूरी पूर्वी पट्टी उस आदिवासी पट्टे में जीवन के अत्यंत महत्वपन वर्ष मेरे आदिवासी भाई बेनों के सेवा में लगाने का मुझे सवभागी मिला था आदिवासी को कि जीवन शैली ने मुझे देश के बारे में हमारी परंपराओं के बारे में हमारी विरासत के बारे में बहुत कुछ सिखाया है इसलिए जब मैं आपके बीच आता हूँ तो एक अलगली तरह का अपनत्व मुझे फील होता है आपके बीच अपनों से जुड़ने का एसास होता है साथियों आदिवासी समाथ को लेकर आदेश जिस गवरों के साथ आगे बढ़ रहा है वैसा पहले कभी नहीं हुआ है मैं जब विदेशी राष्टा देख्षों से मिलता हूँ और उन्हें उपहार देता हूँ तो मेरी कोशिस होती है कि उसमें कुछ न कुछ तो मेरे आदिवासी भाई बहनों द्वारा बनाए गए कुछ न कुछ उपहार होने चाहिए आज भारत पूरी दुनिया के बड़े बड़े मंचों पर जाता है तो आदिवासी परंपरा को अपनी विरासत और गवरों के रुप में प्रस्तूत करता है आज भारत विश्व को ये बताता है कि क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग ऐसे जो ग्लोबल चैलेंजिज है न अगर उसका समाधान आपको चाहिए आएए मेरे आदिवासी परंपराओं की जीवन सहली देख लीजिए आपको रास्ता मिल जाएगा आज जब सस्टेनेबल डिवलप्मेंट की बात होती है तो हम गर्व से कह सकते हैं कि दुनिया को हमारे आदिवासी समाध से बहुत कुछ सिखने की जरूस है हम कैसे पैड़ों से जंगलों से नद्यों से पहडों से हमारी पीडियों का रिस्ता जोड सकते हैं हम कैसे प्रकृती से सवसाधन लेकर भी उसे समरक्षित करते हैं उसका समवर्दन करते हैं इसकी प्रेणा हमारे आदिवासी भाई बैन हमें लगातार देते रहते हैं और यही बात आज भारत पूरे विश्व को बता रहा है साथियों आज भारत के पारंपरिक और खास कर जन जातिये समाध द्वारा बनाए जाने वाले प्रोडस की डिमांड लगातार बढ़ रही है आज पुर्वत्तर के प्रोडक्स विदेशों तक में एक्सपोर्ट हो रहे है आज बैम्बू से बने उत्मादों के गिलोग पुरियता में तेजी से वृद्धी हो रही है आपको याद होगा पहले की सरकार के समय बैम्बू को काटने और उसके इस्तमाल पर कानूनी प्रतिबन लगे हुए थे हम बैम्बू को गास की केटेगरी में ले आए और उस पर सारे जो प्रतिबन लगे थे उसको हमने हटा दिया इससे बैम्बू प्रोडक्स अब एक बड़ी इंडुस्ट्री का हिस्सा बन रहे है ट्राइबल प्रोडक्स जादा से जादा बाजार तक आएं इनकी पहचान बड़े इनकी डिमान बड़े सरकार इस दिशा में लगा भी लगातार काम कर रही है वन धन मिशन का उदारण हमारे सामने है देश के अलग अलग राज्यों में तीन हजार से जादा वन धन विकास केंदर स्थापित किये गए हैं 2014 से पहले ऐसे बहुत कम लगूवन उत्पाद होते थे जो MSP के दाइरे में आते थे अब ये संख्या बढ़कर साथ गुना हो गई है अब ऐसे करीब 90 लगूवन उत्पाद है जिन पर सरकार मिनिमम सेपोर्ट प्राइस MSP दे रही है पच्चास हजार से जादा वनधन स्वयम सहायता समोत के जरिये लाखों जन जातिये लोगों को इसका अलाब हो रहा है देश में जो स्वयम सहायता समों का एक बड़ा नेटवर्क तयार हो रहा है उसका भी फाइदा आदिवासी समाज को हुआ है असी लाख से जादा स्वयम सहायता समों सेल्प हेल्प ग्रूप्स इस समय अलग लग राज्यों में काम कर रहे हैं इन समों में सवा करोर से जादा ट्राइबल मेंबर्स हैं उस पे भी हमारी माताय बेहने हैं इसका भी बड़ा लाब आदिवासी महलाओं को मिल रहा है भाइव और भहनो आज सरकार का जोर जन जातिय आर्ट्स को प्रमोट करने जन जातिय युवाओं के स्कील को बढ़ाने पर भी है इस बार के बजेट में पारम पारिक कारीगरों के लिए पी-म विश्व कर्मा योजना शुरू करने की गोशना भी की गई है पी-म विश्व कर्मा के तहर आपको आर्थिक सहायता दी जाएगी स्कील ट्रेलिंग दी जाएगी अपने प्रोड़क की मार्केटिंग के लिए सपोर्ट किया जाएगा इसका बहुत बड़ा लाब हमारी युवापीडी को हने वाला है और साथियों ये प्रयास केवल कुछ एक शेत्रों तक सिमित नहीं है हमारे देश में सेंकड़ों आदिवासी समुदाय है उनकी कितनी ही परंपराय और हुनर ऐसे है जिन में असीम संभावना एचिपी है इसलिए देश में नए जनजातिये शोद संस्तान भी खोले जा रहे हैं इन प्रयासों से ट्राइबल युवाओं के लिए अपने ही ख्षेत्रों में नए आउसर बन रहे हैं साथियों जब मैं 20 साल पहले गुजरात का मुख्यमंत्री बना था तो मैंने वहाँ एक बात नोट की थी वहाँ आदिवासी बेल्ट में जो भी स्कूल थे इतना बड़ा आदिवासी समुदाय था लेकिन पिछली सरकारों को आदिवासी खेत्रों में साइन्स स्ट्रीम की स्कूले बनाने में प्रात्विक्ता नहीं थी अब सोचिये जब आदिवासी बच्चा साइन्स ही नहीं पड़ेगा तो डॉक्टर इंजिनियर कैसे बनता इस चुनवती का समाधान हमने उस पूरे बेल्ट में आदिवासी खेत्र के स्कूलों में साइन्स की पड़ाई का इंतजाम करके किया आदिवासी बच्चे देश के किसी भी कौने में हो उनकी सिक्षा उनका भविश्य ये मेरी प्रात्विक्ता है आज देश में एक लव्य मोडल आदिवासी बिद्यालों के संक्या में पांच गुना की वृद्धी हुई है 2004 से 2014 के बीच दस वर्षों में केवल 91 लव्य आदिवासी स्कूल खुले थे लेकिन 2014 से 2022 तक इन आठ वर्षों में 500 से ज़ादा एक लव्य स्कूल स्विक्रूत हुए है वर्तमार्ण में इनमें 400 से ज़ादा स्कूलों में पढ़ाई शुरू भी हो चुकी है एक लाग से जादा जनजातिय छात्र छात्राएं इन नए स्कूलों में पढ़ाई भी करने लगे हैं इस साल के बजेट में ऐसे स्कूलों में करीब करीब 40,000 से भी जादा सिक्षकों और कर्मुचारियों को बढ़ती की भी गोषणा की गई है अनुस्विचित जनजाति के युवाओं को मिलने वाली स्कूलर्शिप में भी दो गुने से जादा की बढ़ोत्री की गई है इसका लाप 30,000,000 विद्यार्दियों को मिल रहा है साथियों आदिवासी युवाओं को भाषा की बाधा के कारण बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था लेकिन नई राष्ट्रिय शिक्षानीती में मात्रु भाषा में पढ़ाई के विकल को भी खोल दिये गए हैं अब हमारे आदिवासी बच्चे आदिवासी युवाओं अपनी भाषा में पढ़ सकेंगे आगे बढ़ सकेंगे साथियों देश जब आखरी पाइदान पर खड़े व्यक्ति को अपनी प्रात्मिक्ता देता है तो प्रगति के रास्ते अपने आप खुल जाते हैं हमारी सरकार वन्चीतों को वरियता वन्चीतों को वरियता यही मंत्र को लेकर देश विकास के लिए नए आयाम छू रहा है सरकार जिन आकांची जिला आकांची ब्लॉक को विक्सित करने का प्यान चला रही हैं उसमें ज्यादातर आदिवासी बहुले इलाके हैं इस साल के बजेट में अनुसुचित जनिजातियों के लिए दिया जाने वाला बजेट भी 2014 के तुलना में पांच गुना बढ़ा दिया गया है आदिवासी खेत्रों में बहतर आदुनिक इंफ्रास्टेक्टर बनाये जा रहा है आदुनिक कनेक्टिविटी भरने से परियतन और आएके अउसर भी बढ़ रहे हैं देश के हजारों गाउं जो कभी वामपन थी उगरवाद से प्रभाविट थे उन्हें अब 4G कनेक्टिविटी से जोड़ा जा रहा है यानि जो युवार अलग थलग होने के कारण अलगाववाद के जाल में फच जाते थे वो अब इंटरनेट और इंफ्रा के जरिये मुख्यधारा से कनेक्ट हो रहे हैं ये सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास इसकी वो मुख्यधारा है जो दूर सुदूर देश के हर नागरिक तब पहुंच रही है ये आदि और आदिनिक्ता के संग्यम की वो आहट है जिस पर नए भारत की बुलन इमारत खड़ी होगी है साथियों बीते आठ नव वर्षों में आदिवासी समाज की यात्रा इस बदलाव की साथ्षी रही है कि देश कैसे समानता और सम्रस्ता को प्रात्पित्ता दे रहा है आज आदि के बाद 75 वर्षों में पहली बार देश का नेत्रुत्वा एक आदिवासी के हाथ में है पहली बार एक आदिवासी महिला राष्पती जी के रूप में सर्वोच पत पर भारत का गवरो बढ़ा रही है पहली बार आज देश में आदिवासी इतियास को इतनी पहचान मिल रही है हम सब जानते हैं कि देश की आजादी के लड़ाई में हमारे जन जाती है समाच के उनका कितना बड़ा योगदान रहा है कितनी बड़ी भूमे का निवाई थी लेकिन देश दसकों तक इतियास के उन स्वर्णिम अध्यायों पर वीर फिरांग नाओं के उन बलिदानों पर परदा डालने के प्रयास होते हैं अब अमरुत महोचों में देश ने अतित के उन भूले बिसरे अध्यायों को देश के सामने लाने का बिड़ा उठाया है पहली बार देश ने भगवान बुर्शा मुंडा की जन्म जैंती पर जन जाती है गवरव दिवस मनाने की शुरुवात की है पहली बार अलग-अलग राज्यों में आधिवासे स्वतंत्रता सेनानी मुज्यम कोले जा रहे है पिछले सारी मुझे जारखन के राची में भगवान बिर्शा मुंडा को सबर्वित मुज्यम के लोकारपन का आउसर मिला था ये देश में पहली बार हो रहा है लेकिन इसकी छात आने वाली कई पीडियों में दिखाई देगी ये प्रेणा देश को कई सद्यों तक दिशा देगी तात्यों हमें हमारे अतीत को सहजना है वर्तमान में करते वे भावना को सिखर पर ले जाना है और भविश्य के सपनों को साकार करके ही रहना है आदी महोत्सव जैसे आयोजन इस संकल्प को आगे बढ़ाने का एक मजबूत माज्यम है हमें इसी एक अभियान एक अभियान के रूप पे आगे बढ़ाना है एक जनांदोलन बनाना है ऐसे आयोजन अलग-अलग राज्यों में भी जादा से जादा होने चाहिए साथियों इस वर्ष पुरा विश्व भारत की पहल पर इंटरनेशनल मिलेट येर भी मना रहा है मिलेट्स जिसे आम आमतोर भाशा में मोटे अनाच की रुप में जानते हैं और सदियों से हमारे स्वास्त के मूल में ये मोटा अनाच था और हमारे अधिवासी भाईबेन के खान पान का वो प्रमुग हिस्सा हो रहा है अब भारत ने ये मोटा अनाच जो एक प्रकार से सुपर फूड है इस सुपर फूड को स्री अन्ड की पहचान दी है जैसे स्री अन्ड बाजरा, स्री अन्ड ज्वार, स्री अन्ड रागी ऐसे कितने ही नाम है यहां के महोसों के फूड स्टॉल पर भी हमें स्री अन्ड का स्वाध और सुगन्द देखे दे को मिल रही है हमें आदिवासिक छेत्रों के स्री अन्ड का भी जादा से जादा प्रचार प्रसार करना है इसमें लोगों को स्वास्त का राप्त होगा ही आदिवासी किधानों की आई भी बढ़ेगी मुझे परोसा है अपने इन प्रयासों से हम साथ मिलकर विश्षीद भारत के सपने को साकार करेंगे और जब मैं आज मंत्राले ने दिल्ली में इतना बड़ा आयोजन किया है देश भरके हमारे आदिवासी भाईवें अनेक विवित दाप पूरन चीजे बना करके यहां लाए है खास करके खेत में उत्पादन उत्तम चीजें यहां लेकर के आये है मैं दिल्ली वास्यों को हर्याना के नदिके गुरुगराम बगएरे इलाके के लोगों को उत्तर प्रदेश के नौएडा गाजियाबाद के लोगों को आज यहां से सार्वजनी गुरुप से आगरह करता हूं जरा दिल्ली वास्यों को विशेश आगरह करता हूं कि अब बड़ी तादार में आईए आने वाले कुछ दिन यह मेला खुला रहने वाला है आप देखिए दूर सुदूर जंगलों में इस देश की कैसी कैसी ताकते देश का भविश्य बना रही है जो लोग हेल्स कॉंसियस है जो डाइनिंग टेबल की हर चीज में बहुत ही सतर्क है विशेश करके ऐसी माताओं बहनों से बेरा आगरह हैं आप लगातार वही से मंगवाएंगे अब जैसे यहां हमारे नौर्थ इसकी हल्दी है खास करके हमारे मेगाले से उसके अंदर जो नौर्थ इसकी हल्दी शायद दुनिया में कहीं नहीं है अब जब रेखते हैं पता चलता है तो रखता है हाँ अब हमारे कीचल में यही हल्दी हम उप्योग करेंगे और इसलिए मेरा विशेश आग रहे हैं दिल्ली हर्याना और उत्तर प्रदेश के जो इलाके यहां पास-पास में हैं वो यहां आए और मैं तो चाहूंगा दिल्ली दम दिखाएं कि मेरे आदिवासी भाई-बैन जो चीजे लाके आए एक भी चीज उनको वापिस ले जाने का मोका नहीं मिलना चाहिए सारे के सारे यहां बिक्री हो जानी चाहिए उनको एक नया उत्सा मिलेगा हमें एक संतोस मिलेगा आईए हम मिल करके इस आदि महोसों को चीरस मरनिय बना दे यादगार बना दे बहुत सफल बना करके रखें आप सबको मेरी तरब से बहुत बहुत शुप काम रहे बहुत ब देवियो से जनों आईये हम